Bhopal गैस कांड के पीड़ितों को अमेरिका की अदालत ने बड़ा झटका दिया है। मैनहट्टन की जिला अदालत ने Union Carbide और उसके पूर्व अध्यक्ष warren anderson को भोपाल गैस त्रासदी के बाद हुए प्रदूषण और मलबे की सफाई के लिए जिम्मेदार मानने से इनकार कर दिया है। जिला जज जॉन कीना ने जानकी बाई साहू और बाकी लोगों की उस याचिका को खारिज कर दिया जिसमें ये दावा किया गया था कि Union Carbide कंपनी में हुए हादसे के बाद कंपनी के आसपास की मिट्टी और पानी जहरीले हो गए हैं, इसलिए कंपनी और उसके प्रमुख रहे warren anderson ही इस इलाके में हुए प्रदूषण की सफाई के लिए जिम्मेदार हैं। अदालत ने अपने फैसले में जॉन Anderson को जिम्मेदारियों से बरी करते हुए कहा है कि हादसे के बाद हुए प्रदूषण और उसकी सफाई के लिए Union Carbide की भारतीय शाखा यानी Union Carbide India limited जिम्मेदार है, न कि मूल कंपनी यानी Union Carbide Corporation. साथ ही अदालत ने इसकी जवाबदेही राज्य सरकार पर तय की है।